नमस्कार friends, right with Prem YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम एक लाइटिंग animation के बारे में बात करेंगे जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस प्रकार का लाइटिंग स्क्रीन जो है हम किस प्रकार से बना सकते हैं और हम किसी भी इमेज के पीछे लगाकर एक नया इफेक्ट का animation देकर के आप gif वगैरह बना सकते हैं। तो एक बहुत ही सरल तरीका है, बिल्कुल आसान है। तो इस प्रकार के animation आप दे सकते हैं और ख़ुद भी आप सीख करके अपनी सोचने की एबिलिटी के आधार पर आप जो है कैसा भी animation जो है क्रिएट कर सकते हैं। तरीका क्या है वो तरीका मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स हम अपनी स्क्रीन की तरफ आ चुके हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फाइल में जाएंगे और यहाँ से एक न्यू फाइल लेंगे। न्यू फाइल का साइज आपको हाइट और वेट सेम ही लेना है। आप चाहे तो अदर साइज ले सकते हैं। अगर आप किसी इमेज के पीछे ऐसा animation बनाना चाहते हैं तो आप अलग साइज ले सकते हैं। बेहतर रहेगा कि आप स्क्वायर ही ले। मैं four by four height width ले रहा हूँ और रेजुलेशन तीन सौ रख रहा हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। और उसके बाद में मैं बैकग्राउंड जो है वो ब्लैक रखना चाहता हूँ, इसलिए आप कोई सा भी ले सकते हैं। आ, उसमें आप जो है ब्लैक कलर फिल कर सकते हैं। तो इसको मैं इन्वर्ट कर दूंगा या फिर कंट्रोल डिलीट प्रेस करके ब्लैक कर लूँगा। बिल्कुल आसान है, यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको। अब फ्रेंड्स आगे हम क्या करेंगे, ये जो विड्थ है हमने फोर ली थी तो इसको हम दो पर गार्ड लगा देंगे। तो यहाँ से आप मूव टूल भी ले लीजिए या फिर यहाँ से आप माउस से क्लिक कीजिए तो एक गाइड आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से गाइड को ला करके आपको टू के बीच में रख देना और इसी प्रकार से ऊपर से क्लिक कीजिएगा और गाइड को पकड़ करके यहाँ पर ले आइए, ठीक है। तो ये जो है आपका चारों तरफ से सेंटर पॉइंट पे दो इधर भी हैं और दो इधर भी हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसे सेट कर लीजिए टू टू पॉइंट पर। उसके बाद फ्रेंड्स क्या करना है, इतना करने के बाद में सिंपली आपको इस टूल पर जाना है जो कि रेक्ट एंगल टूल है और इसी टूल के अंदर कस्टम शेप टूल है, ठीक है। नीचे कस्टम शेप टूल पर क्लिक कीजिए और उसके बाद में ये ऑप्शन बार जो आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर आप यहाँ पर क्लिक कीजिए जो कि शेप लेयर है, ठीक है। शेप लेयर पर ही आपका क्लिक रहना चाहिए और उसके बाद में आप आगे आएंगे, यहाँ पर शेप दी हुई है। तो यहाँ पर बहुत सारी शेप्स हैं। अगर आपके आ, इस प्रकार से हो तो इसकी सेटिंग जो है आप वो यहाँ पे आ, कर सकते हैं। ये जो एरो की दिख रहा है यहाँ से इसकी टेक्स्ट ओनली, तो ये आपको सिर्फ टेक्स्ट में दिखेगा। और यहीं से आप अगर स्मॉल थंबनेल करेंगे तो स्मॉल थंबनेल के अंदर दिखेगा और यहीं से करेंगे आप लार्ज थंबनेल तो लार्ज थंबनेल की तरह दिखेगा। हो सकता है आपके अंदर इस प्रकार से एक कॉर्नर में हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ से देखने में समस्या आती है तो यहाँ आप लार्ज थंबनेल कर लीजिए तो इस प्रकार से आपकी इमेज के अंदर यहाँ पर देखिए, यहाँ से पकड़कर आप इसे छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं फिलहाल आपको दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर आने के बाद में यहाँ पर एक शेप है जो लेनी है आपको, उसी शेप से हम उस इमेज को क्रिएट करेंगे। और अगर आपके अंदर बहुत सारी शेप नहीं, शेप्स नहीं हैं तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ करने के बाद में ऑल यहाँ लिखा हुआ है, ऑल करेंगे और उसके बाद में यहाँ पर आपको अपेंड करना है, ओके नहीं करना है, आपको अपेंड करना है। अगर ओके करेंगे तो जो है वही रहेगी, एक्स्ट्रा नहीं आएगी, और ओके करेंगे तो उसमें एक्स्ट्रा भी डबल डबल आ जाएगी, इसलिए आपको अपेंड करना है, जो है वो नहीं आएगी और जो इसमें शेप नहीं है वो इसके अंदर ऐड हो जाएगी। ठीक है, तो मैंने किया हुआ है अपेंड, इसलिए मैं इसको कैंसिल कर रहा हूँ। अब हमको जो शेप लेनी है वो शेप मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको कौन सी शेप लेनी है और उसके ऊपर आपको काम करना है। ठीक है फ्रेंड्स, कि आप किसी भी शेप से आप क्रिएट कर सकते हैं, क्रिएटिविटी आप में होनी चाहिए, आप बिल्कुल आसान तरीके से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये शेप जो है ये हमको लेनी है यहाँ पर। ठीक है, ऑर्नामेंट वन इसका नाम है, आप इसको हुलिया देखकर पहचान सकते हैं। इस पर क्लिक कर दिया और उसके बाद में हम इसको बंद कर देते हैं। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। तो इस प्रकार से आप इसे ड्रैग कर सकते हैं। अगर आपके ये सही तरीके से ड्रैग नहीं हो रही है तो यहाँ पर देखिए ये शेप है, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर फिक्स्ड साइज लिखा हुआ होगा तो आपके ये लॉन्ग नहीं होगी। अगर ये लॉन्ग नहीं हो रही है आपकी तो यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर डिफाइंड प्रोफेशन पर क्लिक कीजिए तो आपकी शेप जो है वो हो जाएगी। ठीक है, तो हमने यहाँ पर किया हुआ है इसलिए हम इसको यहाँ से ले लेते हैं एक बार। ठीक है, और उसके बाद भी आप इस प्रकार से कंट्रोल टी करके उसके अंदर चेंजिंग जो है वह जैसे चाहे वैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं फ़िलहाल इसको कर रहा हूँ यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप, और मैं जूम करके आपको बताता हूँ कि ये हमने किया हुआ है। इसको मैं दो मिनट के लिए नीचे रख देता हूँ, ये छोटा कर देता हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है आप ध्यान रखें, यहाँ पर ये जो पॉइंट है बीच के एरो पॉइंट, वो इसके बिल्कुल सेंटर में आपको लाना है। तो इसके लिए क्या करेंगे आप, इसको आप यहाँ पर ड्रैग कर देंगे। ठीक है, ये वाला। ठीक है, तो यहाँ पर आपको रेड रेड दिखाई देगा, ये जब सेंटर में आ जाएगी तो ये रेड रेड आपको दिखाई देगी। यहाँ पर ला करके देख लीजिए कि ये आपको किस साइज में रखनी है। आप इसके और अगर पतला करना चाहते हैं तो आप इसको प्रेस करके दबा सकते हैं, आपके अनुसार आप रख सकते हैं। ये भी ध्यान रखें कि इनके बीच में जो जगह है वो भी बनी रहे, इसलिए थोड़ा सा इसको अपने हिसाब से रखें। ठीक है, अब हमको एंटर प्रेस कर दिया है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर हमारी शेप जो है दूसरी आ गई है, मैं उसको बड़ा कर लेता हूँ। अब करने के बाद में आपको क्या करना है, शेप पर क्लिक रखना है, बैकग्राउंड पर क्लिक नहीं रखना है। शेप पर क्लिक रखने के बाद में कंट्रोल जे प्रेस करना है, जिससे ये डुप्लीकेट हो जाएगी। ठीक है, तो कंट्रोल जे प्रेस करता हूँ मैं, कंट्रोल जे ये डुप्लीकेट हो गई। अब मुझे क्या करना है, वापस कंट्रोल टी प्रेस करना है। जैसे आप कंट्रोल टी प्रेस कीजिए और वापस यहाँ पर देखिए जो सेंटर में जो पॉइंट है, इस एरो को जो है आपके इस पॉइंट को ले जा करके यहाँ पर बीच में रख देना है। मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो पॉइंट है आपका, इसको ले जा करके बिल्कुल इसके सेंटर में रख देना है। ये जो पॉइंट बीच वाला सेंटर है अपना बिंदु, उस पर रख देना है। इससे क्या होगा कि आपकी लेयर जो है बिल्कुल सीधे से घूमेगी, जैसे बीच में खूंटी से बंधी हुई है उस प्रकार से हो जाएगी। अब आपको ऊपर वाले ऑप्शन बार में जाना है। ऑप्शन बार में जाने के बाद में आपको यहाँ पर वेट मिलेगा, हाइट मिलेगा और उसके बाद में यहाँ पर आपको डिग्री का कौन मिलेगा, कौन लिखा हुआ, इधर बिल्कुल बारीक सा पॉइंट है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आपको नाइन प्रेस करना है। तो जैसे ही नाइन प्रेस करेंगे आप, ये इस प्रकार से नौ डिग्री जो है वो आगे चली जाएगी, ठीक है। ये यहाँ पर ये नौ डिग्री चली जाएगी। अब आपको एंटर प्रेस कर देना है, ठीक है। इस प्रकार से हो गया ये। अब आपको क्या करना है, कीबोर्ड से अल्ट कंट्रोल शिफ्ट, क्या दबाना है, अल्ट कंट्रोल शिफ्ट। मैं आपको कीबोर्ड से बताता हूँ, वैसे आपको मैंने कई बार बता रखा है। ये अल्ट रहेगा, ये कंट्रोल और ये शिफ्ट, ये तीनों प्रेस करना है, ये तीनों एक साथ प्रेस करना है, अल्ट कंट्रोल शिफ्ट। और उसके बाद में यहाँ पर टी बटन जो आपको दिख रहा है उसको दबाना है, छोड़ना है, दबाना है, छोड़ना है, यानी हर बार उसको प्रेस करना है, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा हूँ किस प्रकार से आपको करना है, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए। अल्ट प्रेस किया, कंट्रोल प्रेस किया, शिफ्ट प्रेस किया, उसके बाद में टी प्रेस करूँगा मैं, ठीक है। तो जैसे ही टी प्रेस करूँगा ये शुरू हो जाएगा, ठीक है। अल्ट कंट्रोल शिफ्ट और टी, तो ये बढ़नी शुरू हो गई आगे से आगे, ठीक है। तो इस प्रकार से ये आगे बढ़नी शुरू हो जाएगी, आप देख सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से ये हो जाएगी। और उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ से आ, मैं कीबोर्ड को हटा रहा हूँ। ये करने के बाद में इस प्रकार से जब आपकी शेप बन जाए तब आपको क्या करना है, ये जितनी भी लेयर बनी है, यहाँ पर बहुत सारी लेयर बनी है, उन लेयरों को हमें क्या करना है, मर्ज करना है। उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर आंख वाले निशान के पास में जो खाली बॉक्स दिख रहा है वहाँ पर क्लिक करना है। तो वहाँ पर इस प्रकार से चैन बनी हुई है, चैन बन जाएगी कड़ी से कड़ी, यानी कि सब एक दूसरे के साथ में ये लिंक बटन है, लिंक हो जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से जितनी भी आपके पास में शेप बनी हुई है सबको लिंक कर दीजिए। ध्यान रहे आपको केवल बैकग्राउंड आपको छोड़ना है, बैकग्राउंड को इसके साथ में लिंक नहीं करना है, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने सभी लेयर को लिंक कर दिया है। लिंक करने के बाद में कंट्रोल ई प्रेस करना है, कंट्रोल ई, जिससे कि ये सारी मर्ज होकर एक लेयर के अंदर अब बदल जाएगी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अगर यहाँ पर आपके जगह कम है तो आप इसे कंट्रोल टी करेंगे और जितना छोटा बड़ा आपको रखना है उतना छोटा बड़ा आप इसे रख सकते हैं, ठीक है। मैं इतना रख रहा हूँ।
उसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको डबल क्लिक करना है इस कॉर्नर पर, ये जो मैं माउस दिख रहा है आपको पॉइंटर, यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो ये बॉन्डिंग बॉक्स जो है आपके सामने लेयर स्टाइल वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे आना है, यहाँ पर ग्रेडियंट ओवरले लिखा हुआ है, ग्रेडियंट ओवरले पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में यह ग्रेडियंट पर क्लिक करना है और यहाँ से बहुत सारे जो कलर हैं वो आप सुन सकते हैं। आप अपनी इच्छा अनुसार भी कलर उसमें और भी ऐड करना चाहे तो कर सकते हैं। यहाँ ये कलर बॉक्स है, यहाँ पे कलर चेंज करना चाहे आप तो यहाँ पर आप कलर भी चेंज कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर रेड कलर दो बार आ चुका है, तो यहाँ पर हम कोई एक और कलर यूज कर लेते हैं और यहाँ से हम चाहते हैं कोई और कलर आ, कहीं से ले ले, मान लीजिए ये कलर है, ये कलर है, ठीक है, और इस प्रकार का कलर हम ले लेते हैं और ओके कर लेते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से कलर ऐड हो गए। अगर आप नहीं करोगे तब भी चलेगा। ओके, ये करने के बाद में फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पर स्टाइल लिखा हुआ है, स्टाइल को आपको क्लिक करना है। जैसे करोगे वहाँ पर पांच ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, लीनियर, रीडायल, एंगल, रिफ्लेक्टेड और डायमंड। आपको रीडायल पर क्लिक करना है जिससे राउंड हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं प्रीव्यू के नीचे सर्कल जो है राउंड हो गया है। यहाँ पर आपकी इमेज के अंदर भी इफेक्ट आ चुका है, देख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ से इसको कम करना है। ठीक है, कम कितना करना है आपको पंद्रह रखना है। ठीक है, पंद्रह रखना है और उसके बाद में आपको यहाँ से ओके कर देना है। इतना करने के बाद में फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ आपको ऑप्शन ये टूल बार के सबसे नीचे ये ऑप्शन होगा, ये इमेज रेडी है जो कि हमारे नए फोटोशॉप के अंदर जंप कर जाएगा, हमको अब ले जाएगा। ये प्लगइन होता है फोटोशॉप के अंदर। तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं तो एक नया फोटोशॉप जो है एडोब इमेज रेडी 7.0 ओपन होगा, ओपन हो चुका है। अब देख सकते हैं इमेज हमारे पास में इस प्रकार से आ चुकी है। कंट्रोल जीरो प्रेस कीजिए तो ये जो है आपकी जूम हो जाएगी। अब आपको क्या करना है यहाँ पर, और सबसे पहले ऑप्टिमाइज, ये ऑप्टिमाइज का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर GIF लिखा हुआ है, JPG है, PNG है, यहाँ पर ये WBMP है। यहाँ पर आपको GIF पर क्लिक रखना है। डिफॉल्ट आपके GIF ही यहाँ पर सिलेक्ट होगा। अगर कुछ चेंज है तो आप GIF कर लीजिए। यहाँ पर सेलेक्टिव लिखा हुआ होगा, यहाँ पर डिफ्यूजन लिखा हुआ है, आपको यहाँ पर कुछ छेड़छाड़ नहीं करनी है। अगर डिफॉल्ट कुछ दूसरा है तो आपको GIF कर लेना है। उसके बाद विंडो में जाइए। विंडो में जाने के बाद में लेयर जो है वो आपको लेना है, जिससे लेयर, हिस्ट्री और एक्शन तीन टूल आ जाएंगे, क्योंकि ये तीनों इसके अंदर बॉक्स में है। तो ये करने के बाद में ये दूसरा बॉक्स आपके पास में आ जाएगा जिसमें लेयर, हिस्ट्री और एक्शन, ठीक है। उसके बाद में आप विंडो में जाइए और सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो है animation. ये कर लीजिए तो इस प्रकार का एक बार जो है आपके पास में आ जाएगा। ये ज़रूरी है इस सेक्शन के लिए। यहाँ पर आपको क्या करना है, इसमें आकर के आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ पर नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शंस जो है यहाँ पर है डिलीट बटन के जस्ट पास में, और ये करंट फ्रेम है, इसमें यहाँ पर आप नई फ्रेम ले सकते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ आपको नई फ्रेम लेनी है, बाकी कुछ नहीं करना है। ओके किया, ये नई फ्रेम आ जाएगी। उसके बाद में आपको यहाँ पर वापस देखिए फोटोशॉप की तरफ रीडायरेक्ट करने के लिए इसी के अंदर ऑप्शन है, यहाँ क्लिक कीजिए तो आप फोटोशॉप की तरफ रीडायरेक्ट हो जाएंगे। आप वापस फोटोशॉप पर आ चुके हैं। यहाँ पर आपको दो काम करने हैं। सबसे पहले गाइडेंस पर क्लिक करना है और यहाँ पर 15% जो हमने ले रखा था उसको हमें 30% करना है, ठीक है। 30% किया, फिर आप ओके कर लीजिए। तो ये आपकी जो लाइटिंग है थोड़ी सी बढ़ गई है। उसके बाद आप कंट्रोल टी प्रेस कीजिए। जैसे ही आप कंट्रोल टी प्रेस करेंगे ये बॉक्स आ जाएगा और आपके ऊपर ये नए वापस एक्शन बार आ जाएगा। यहाँ पर विड्थ है, हाइट है और इसके पास में दो जीरो बने हुए हैं। यहाँ पर डिग्री का निशान है, तो यहाँ पर आपको आ जाना है और डिग्री प्रेस करना है दो डिग्री। कितना? सिर्फ ओनली टू। दो डिग्री करेंगे तो दो डिग्री जो है रोटेट हो जाएगा, घूम जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आपको वापस एंटर प्रेस कर देना है। एंटर प्रेस करने के बाद में वापस यहाँ पर जाइए और रीडायरेक्ट हो जाइए वापस अपने इमेज रेडी फोटोशॉप की तरह। यहाँ आपको सिर्फ आपको एक न्यू फ्रेम ही लेना है और यहाँ पर कोई काम नहीं है फिलहाल तक, जब तक हम तक पूरा ये शेप नहीं बना लेते, पूरी जो है ये स्लाइस नहीं बना लेते। यहाँ पर आने के बाद में वापस आपको रिडायरेक्ट होना है अपने फोटोशॉप की तरफ और वापस गाइडेंट ओवरलेडी पर यहाँ पर क्लिक करना है, डबल क्लिक। तो ये 30 की जगह आप 45 कर दीजिए, नहीं 15 15 बढ़ाना है आपको, ठीक है, क्योंकि हम 15 ले चुके थे पहले, तो 10 फ्रेम बनानी है, 150 का पूरा फ्रेम है ये स्केल, तो ओके कर दिया। अब हम इसको वापस कंट्रोल टी करेंगे और पहले हमने दो बढ़ाया था इसलिए अब हम दो प्लस दो चार कर देंगे, ठीक है। तो ये रोटेशन जो है हमने चार डिग्री कर लिया है। वापस डबल क्लिक कर दीजिए, यहाँ पर माउस से डबल क्लिक कर लीजिए, वापस यहाँ पर क्लिक कीजिए, यहाँ पर आ गए वापस इमेज रेडी के अंदर। इमेज रेडी के अंदर हमको सिर्फ फ्रेम ही लेनी है, फ्रेम लिया, वापस यहाँ पर क्लिक किया, रीडायरेक्ट हो गए फोटोशॉप की तरह। इमेज ऑलरेडी 45 की जगह 60 कर लेंगे, उसके बाद ओके, उसके बाद कंट्रोल टी करेंगे और इस बार दो प्लस दो चार लिया था, दो और जोड़ देंगे छः हो जाएगा। फिर आप यहाँ पर डबल क्लिक कर लीजिए, फिर यहाँ से आप इमेज रेडी के अंदर चले। यहाँ पर इमेज रेडी के अंदर सिर्फ हमको फ्रेम ही लेना है, समझ में आया फ्रेंड्स। इमेज रेडी के अंदर सिर्फ हमको फ्रेम एक्स्ट्रा लेने के लिए हम इधर आ रहे हैं, बाकी हम फोटोशॉप में ही सारा काम कर रहे हैं। फिर यहाँ से रीडायरेक्ट हो जाइए, वापस गाइडेंट ओवरलेडी पर क्लिक कीजिए और यहाँ से 15 और बढ़ा दीजिए, 60 प्लस 15 75, ओके कर दीजिए, कंट्रोल टी कीजिए। उस बार हमने छः लिया था, इस बार दो और बढ़ाएंगे तो आठ हो जाएगा, हो गया।
उसके बाद डबल क्लिक कीजिए और वापस इमेज आईडी की तरफ जाइए। अब हम यहाँ पर वापस फ्रेम लेंगे और वापस चले जाएंगे फोटोशॉप की तरफ। यहाँ पर क्लिक करेंगे, पिचहत्तर की जगह नब्बे कर देंगे, ओके। फिर कंट्रोल टी और इस बार आठ कर लेंगे, रोटेट, डबल क्लिक, वापस इमेज आईडी की तरफ, वापस एक फ्रेम ले लेंगे, वापस इधर, वापस इधर क्लिक किया, नब्बे और पंद्रह, एक सौ और पाँच, ठीक है। एक बार और चले जाते हैं, ये फ्रेम ले लिया, वापस फोटोशॉप की तरफ गए, गाइडेंस पे टूल क्लिक किया, 135, फिर 150, ये लास्ट स्टेप आ गया, इससे आगे स्केल है ही नहीं, ये स्केल था, इसके आगे स्केल है नहीं, ओके कर दिया। फिर कंट्रोल टी किया, उसके बाद में यहाँ पर 12 की जगह 14 कर दिया, हो गया, डबल क्लिक। इतना होने के बाद में वापस रिडायरेक्ट हो गए। अब हमारी 10 फ्रेम आ चुकी हैं, अब हमको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अब जो भी काम करेंगे हम यहीं पर करेंगे। अगर आप प्ले करेंगे तो लाइटिंग का इफेक्ट तो आपके शुरू हो चुका है, लेकिन ये घूमेगा नहीं। क्या बात है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि इसमें लाइटिंग का इफेक्ट जो है वो शानदार आ रहा है। लेकिन अभी एक समस्या ये है कि ये लाइटिंग आ रही है लेकिन ये घूम नहीं रहा है, तो हमको घुमाना है तो क्या करेंगे, वापस यहाँ पर क्लिक कर देंगे और स्टॉप कर देंगे, यहाँ पर स्टॉप बटन पर। उसके बाद एक्शन बटन होगा, वहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर स्पिन लिखा हुआ है। जैसे ही आप इसमें जाएंगे, यहाँ पर ये सारे ऑप्शन है, यहाँ पर स्पिन लिखा हुआ है, स्पिन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में नीचे प्ले बटन है, उसको क्लिक कर देंगे। मेरे इस इमेज रेडी के अंदर कुछ सेटिंग्स चेंज हो गया है, इसलिए ये ज़्यादा फ्रेम बनाएगा, आपके अंदर 12 फ्रेम बनाएगा तो अच्छा सा होगा। अगर आप भी ज़्यादा फ्रेम बन भी जाती हैं तो आप उसे आराम से डिलीट कर सकते हैं। वो किस प्रकार से मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर प्ले बटन करेंगे और ये प्ले हो जाएगा और फ्रेम बनाना ये शुरू कर देगा, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्रेम बन रही है एक से बढ़कर एक, आगे से आगे, ठीक है। तो मेरे यहाँ पर फ्रेम बनना शुरू है और आप देख सकते हैं ये फ्रेमें बन रही हैं। लगभग लगभग मेरे सेटिंग की वजह से कुछ ज़्यादा फ्रेम बन रही हैं, आपके अंदर भी बन रही हैं। तो आप किस प्रकार से सेटिंग करेंगे वो आप देख सकते हैं। लेकिन फिलहाल अगर आप डिफ़ॉल्ट रहेगा तो आपके अंदर 12 फ्रेम बनेगी जो उसको रोटेशन करेगी, ठीक है, या घुमाएगी। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आपके अंदर बहुत सारी जो है फाइल्स बन सकती हैं अगर आपका डिफ़ॉल्ट कुछ चेंजिंग है तब। तो मैं उनको सेलेक्ट करके अनवांटेड जो फ्रेम्स हैं उनको रिमूव कर रहा हूँ। तो किस प्रकार से करेंगे अगर आपके पास में भी इसी प्रकार से एक्स्ट्रा जो है वो बन जाती हैं तब। सबसे पीछे वाले को मैं क्लिक करता हूँ और उसके बाद मैं उसको ले चलता हूँ। तो इस प्रकार से मैंने 10 बनाई थी और हम 10 तक की रखेंगे।
ग्यारह से लेकर के जो भी एक्स्ट्रा थी हमने सबको सेलेक्ट यहाँ पर कर ली है, ठीक है। इतना करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपको एरो बटन दिखाई दे रहा है, दो तीर वाला निशान, वहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का पैनल जो है आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर डिलीट फ्रेम लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जितनी एक्स्ट्रा लेयर जो थी वो डिलीट हो जाएगी। ये डिलीट हो रही है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो एक्स्ट्रा फ्रेम्स जो थी हमारे पास में वो सारे की सारी डिलीट हो चुकी हैं। अब हम इसको एक बार प्ले करके देख सकते हैं कि ये इफेक्ट किस प्रकार से आ गया है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एक शानदार इफेक्ट जो है प्ले करने के बाद में हमारे पास में आ गया है। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार का एक शानदार सा इफेक्ट है जो हमने यहाँ पर क्रिएट किया। आ, तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आप नए नए इफेक्ट जो है, लाइटिंग इफेक्ट हैं, वो क्रिएट कर सकते हैं। इस फ्रेम को आप किसी भी इमेज, इसी फ्रेम के अंदर आप कोई इमेज लगाकर सेट कर सकते हैं। तस्वीर है किसी देवता की है वगैरह, जिसकी भी आप लगाना चाहते हैं लगा करके उसको गिफ्ट animation दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये शानदार इफेक्ट बन जाने के बाद में हम इसको सेव किस प्रकार से करेंगे, आ, सेव करने के लिए तो फ्रेंड्स मैं इसको स्टॉप कर लेता हूँ यहाँ पर। फिर फ्रेंड्स हम फाइल में जाएंगे, फाइल में जाकर यहाँ पर सेव एज लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको सेव नहीं करना है। उसके नीचे आप आइए, यहाँ पर सेव ऑप्टिमाइज या सेव ऑप्टिमाइज एज लिखा हुआ है, सेव ऑप्टिमाइज कर दीजिए। तो ये आपको ऑप्टिमाइज सेव करने के लिए एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, वहां पर आप देख सकते हैं इसलिए इमेज रेडी GIF लिखा हुआ है, वहां पर आप क्लिक कीजिए और आप इसे कोई भी नाम दे सकते हैं। जैसे मैं इसे लाइटिंग इफेक्ट देता हूं, ठीक है फ्रेंड्स, लाइटिंग इफेक्ट मैंने दे दिया है और इसका नाम जीरो वन कर देता हूं मैं। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं यहाँ पर GIF लिखा हुआ है। आपको यहाँ पर कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है, यहाँ से डायरेक्ट आपको सेव कर देना है। और इस प्रकार से यहाँ पर सेव ऑप्टिमाइज ये यहाँ पर हो रहा है, नीचे आप देख सकते हैं ग्रीन लाइन बढ़ रही है आगे, ये सेव हो रहा है। और इस प्रकार से फ्रेंड्स ये हमारा सेव जो है वो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर लाइटिंग इफेक्ट जो है हमारे यहाँ पर आ, सेव हो चुका है। और यहाँ पर आप देखने के लिए ओपन विथ इंटरनेट एक्सप्लोरर में आप देखेंगे तभी आपको दिखेगा, और प्रीव्यू करने से आपको ये नज़र नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमारा गिफ्ट animation जो था वो यहाँ पर ओपन हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर जो है वो दिखाई दे रहा है। तो फ्रेंड्स हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए नए आए हैं और आप कुछ सीखना चाहते हैं ऐसा ही फोटोशॉप और animation के रिलेटिव, वीडियो एडिटिंग के रिलेटिव, तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स मिलेंगे नए ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।